बच्चों की मौत का सिलसिला बरकरा प्रियंका की बेरुखी पर मायवती का वार कॉंग्रेस चाशित राजि पर प्रियंका गांधी मौत राजस्थान में बच्चों की मौत का जिम्मिदार कौन प्रियंका गांधी की सेलेक्टिव सियासत राजस्थान की कोटा जिले के जेके लेन अस्पताल में दिसंबर के अंतिम दो दिन में कम से कम नौ और शिश्वों की मौत हो गई है इसके साथ ही बीते दिसंबर महिने में अस्पताल में मरने वाले शिश्वों की संख्या सो हो गई है इस मामले पर अब राजनीती भी तेज हो गई है और विपक्षी दर सरकार पर निशाना साथ रहे है वही बहुचल समाजपाती की सुप्रीमो मायवती ने कॉंग्रेस की महासचिफ प्रयांका गान्धी वाटरा पर नाम लिये बिना हमला बोला है मायवती ने कहा है कि इस मामले पर कॉंग्रेस नेताओं में खास कर महिला महासचिफ की चुप्पी दुखद है मायवती ने ट्वीट करते हुए कहा कि कॉंग्रेस शाशित राजस्थान के कोटा जिले में हाल ही में लगभग सौ मासून बच्चों की मौश से माओं का गोद उजड़ना अती दुखद और दर्दनाक है तो भी वहां के सियम, गहलो, स्वयम और उनकी सरकार अभी भी इसके प्रती उदासीन, असमवेदनशीन और गयर जमितार बने हुए हैं जो अती निंदनी है यूपी के पूर मुख्यमंत्री ने आगे कहा कि किन्तु उससे भी जादा अती दुखद है कि कॉंग्रेस पार्टी के शीष, नेतत्व और खास कर महिला महास्तचीफ के इस मामने में चुप्पी साधे रखना अच्छा होता कि वो यूपी की तरह उन गरीब पीडित माओं से भी जाकर मिलती जिनकी गोद केवल उनकी पार्टी की सरकार की लापरवाही के कारण उजड़ गई है बहराल मायवती ने कॉंग्रेस पर हमला बोलते हुए कहा कि जसराज में कॉंग्रेस की सरकार है उसी राज में सौ से जादा मासूम बच्चों की मौत हो जाती है और कॉंग्रेस यूपी में नाटक भाजी कर रही है हाला कि प्रियंका गाधी का नाम तो नहीं लिया लेकिन परोच रूप से तगड़ा हमला बोला है आपको बता दे कि 23-24 दिसंबर को 48 घंटे के भीतर अस्पताल में 10 शिश्वों की मौत को लेकर काफी हंगावा हुआ था हला कि अस्पताल के अधिकारियों ने कहा था कि यहां 2018 में 105 शिश्वों की मौत हुई थी और 2019 में उससे कम मौते हुई है बेरहार मामले को लेकर अब राजनीती भी शुरू हो गई है अब देखने वाली बात होगी कि कोटा में 100 से जादा बच्चों की मौत बर राजनीती कब थंती है डैस रिपोर्ट के न्यूस इंडिया रुकेंग छोड़े जब्रेक के लिए चल हाजर होता है आप देख रहे हैं के न्यूस खबरों का सार्थी खुदी को आज माया है वे अंदाज आया है तो में भी मैं हूँ शुदपलास पानमसाला झाल झाल